नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं Karishma Kaushik और आप सभी दर्शकों का astro tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को देख सकते हैं तक ऐप से, साथ ही साथ Facebook और यूट्यूब से भी। तो Facebook पे लाइक, कमेंट, शेयर, फॉलो करें, यूट्यूब पे बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करें और तक ऐप ज़रूर डाउनलोड करें। इसके अलावा यदि आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं W W W dot astro tak dot com पे लॉग ऑन करके। यहाँ पर आप मुझसे जुड़ करके प्रश्न पूछ सकते हैं कॉल के द्वारा भी, और अपना प्रश्न साथ ही साथ मुझे लिखकर भी भेज सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे आंवले की। अब देखिए, आंवले का आयुर्वेदा में बहुत अधिक फायदे, लाभ माने गए हैं। अगर आप आंवले का प्रयोग नियमित रूप से करते हैं तो कहीं ना कहीं ये आपकी आयु भी बढ़ाता है, आपके जो केश हैं वो भी सुंदर और मजबूत होते हैं और बहुत सारे अन्य लाभ भी आपको प्राप्त होते हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार आंवले को भी बहुत ज़्यादा महत्वता दी जाती है। यदि आंवले के पेड़ की आप उपासना करते हैं, इसके नीचे इसकी छाया में बैठ करके यदि आप भोजन करते हैं तो आपको काफ़ी हद तक लाभ प्राप्त होते हैं। साथ ही साथ आंवले के सेवन से ना सिर्फ आपको आयुर्वेदा से संबंधित लाभ होते हैं बल्कि धार्मिक तौर से भी आपको काफ़ी हद तक लाभ प्राप्त होते हैं। कैसे, इस विषय में चर्चा करते हैं। अगर हम आंवले की बात कर ही रहे हैं तो आंवले के वृक्ष पे ऐसा माना जाता है कि त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश, इन तीनों का ही वास माना जाता है। इसलिए यदि आप आंवले के वृक्ष के नीचे बैठ करके भोजन करते हैं और कभी भोजन का पत्ता आपके भो, कभी आंवले का पत्ता, क्षमा कीजिएगा, आंवले का पत्ता आपके भोजन में आकर के गिर जाए तो ऐसा मान्यता है कि कहीं ना कहीं इन तीनों ही देवताओं की आप पर कृपा अवश्य है। या फिर आपके पास आंवले का पत्ता यदि आप अपने पर्स में रखते हैं या किसी ऐसे स्थान पर रखते हैं जो बहुत ही सेफ हो, या फिर अगर आप अपनी अलमीरा में आंवले के पत्ते रखते हैं तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को आप मान के चलिए कि इन तीनों ही देवों की कृपा आप पर बनी रहेगी। इसके अलावा यदि आप एकादशी पे, यानी दोनों ही पक्ष, शुक्ल पक्ष और साथ साथ कृष्ण पक्ष, क्योंकि एक महीने में दो एकादशियां पड़ती हैं, तो अगर आप दोनों ही पक्ष की एकादशी पे आंवले को स्नान के जल में मिला करके स्नान करते हैं तो आपको हर तरह के पापों से छुटकारा मिलता है और साथ साथ पुण्य की प्राप्ति भी होती है। वहीं पर भगवान विष्णु जी की और माता लक्ष्मी जी की कृपा आप सभी पर बनी रहती है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि यदि आप आंवले की पेड़ की उपासना करते हैं तो ना केवल इन तीनों देवों की कृपा बल्कि माता लक्ष्मी की कृपा भी बनी रहती है और आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होती है। इसके अलावा यदि आप अगर आंवले के रस का सेवन करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको अंदरूनी शरीर में भी लाभ मिलते हैं, साथ साथ आपके जो ग्रह हैं वो भी मजबूत होते हैं। स्पेशली शुक्र ग्रह आपका मजबूत होता है, जिसकी वजह से आपके जीवन में आकर्षण और खूबसूरती बढ़ती है। साथ साथ अगर देखा जाए तो आपको आर्थिक स्थिति से भी लाभ प्राप्त होता है। इसके अलावा बुध ग्रह भी मजबूत होता है, क्योंकि आंवला जो है हरे रंग का होता है और हरा रंग जो है कहीं ना कहीं बुध से संबंध रखता है। तो आकर्षण और खूबसूरती दोनों से ही आपको लाभ प्राप्त होता है। तो ये आंवले के कुछ खास चीज़ें हैं जिनको प्रयोग में लाने से आपको धार्मिक तौर से, हमारे ज्योतिष के ज्ञान से और साथ साथ आपको आयुर्वेदा से भी लाभ प्राप्त होता है। तो इसीलिए आप आंवले का सेवन ज़रूर करें। आंवला जो है माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होता है, तो माता लक्ष्मी जी को आंवला ज़रूर अर्पित करें जब भी माता लक्ष्मी जी की उपासना करें। इसके अलावा शुक्रवार के दिन यदि आप आंवला लेकर के आते हैं अपने घर में तो आपको और भी ज़्यादा लाभ प्राप्त होता है। अगर हम देखा जाए आयुर्वेदा के अनुसार से तो दूध और आंवले का सेवन एक साथ नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये आपके स्वास्थ्य को नुकसान दे सकता है। जब भी आप आंवले का सेवन करें, चाहे रस के फॉर्म में करें, चाहे किसी भी फॉर्म में करें, इसके लगभग दो घंटे बाद आपको दूध का सेवन करना सही रहेगा। इससे पहले करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं ये नुकसान दे सकता है। तो कुछ इन खास चीज़ों का आप ध्यान रखें, आंवले का प्रयोग करते समय आपको लाभ ही लाभ प्राप्त होगा। और भी ऐसे ही खास विषय लेकर आऊंगी मैं केवल astro tak पे। देखते रहिए astro tak. मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय श्री राधे।